Good evening future doctors. क्या ऑडियो वीडियो क्लियर है?
Good evening sir.
Good evening, good evening,
Good evening sir.
Good evening sir.
Good evening sir.
Good evening. Good evening sir ji.
good evening, good evening,
Good evening sir.
Good evening sir.
Sir.
Good evening sir.
Good evening sir.
good evening, good
Good evening sir.
evening, good evening.
Good evening.
Good evening sir ji.
Good evening. Good evening sir.
चलिए तो हम लोग स्टार्ट करते हैं। और इस तरीके से मैंने सोचा है कि हम लोग हर वीक में, हम लोग हर वीक में एक मीट रखा करेंगे, समझ में आ गया, अलग-अलग ग्रुप बना के, तो जिससे आपको जो भी दिक्कतें आती हैं, जो भी आपको दिक्कतें आती हैं, कॉमन दिक्कतें आती हैं, अब इस बात को समझना, जो दिक्कतें आप लोगों को आ रही हैं ना, वो आप लोग पहले नहीं हो, पढ़ाई से रिलेटेड मैं पहले बात कर रहा हूँ, ठीक है। आप कंप्लेंट करना आप लोग शुरू करोगे तो आप लोग तो इतनी ज्यादा कंप्लेंट कर दोगे कि जिसकी कोई, जिसकी कोई लिमिट्स ही नहीं है, ठीक है। तो इसलिए पहले मैं आपसे वो बातें करूँगा जो एक्चुअली मैं पढ़ने के टाइम में आपको जो दिक्कतें आती हैं, ठीक है। देखो इस ड्यूरेशन में सबसे पहली जो दिक्कत आती है कि जैसे जब हम पढ़ाई स्टार्ट करते हैं, जैसे हमने पढ़ाई स्टार्ट करी, नेक्स्ट मतलब ड्रॉप के लिए हमने ड्रॉप ईयर में हमने जैसे ही पढ़ाई स्टार्ट करी, सबसे पहला काम क्या होता है ना, हम सीधे टारगेट बनाते हैं 720। हम सीधे क्या टारगेट बनाते हैं, 720। फर्स्ट टेस्ट जो हमारा होता है उस टेस्ट में हम पूरी जान लगा देते हैं कि हमारे 720 नंबर आना चाहिए, ठीक है। अब इसमें कुछ चीजें आपकी सही होती हैं और कुछ चीजें आपकी गलत होती हैं। सही क्या होता है, सबसे पहली चीज जो सही होती है कि आप पूरी जान लगाते हो, ये सही चीज है। लेकिन गलत क्या होता है कि जो आप टारगेट एकदम से 720 बनाते हो, ये टारगेट जो है गलत होता है। तो पहली चीज आपको क्या करनी है, ऐसा नहीं कि आपने क्लास में नहीं सुना होगा, मैं आपको फिर भी कुछ ना कुछ इस तरीके से चीजें बताऊँगा कि आपको थोड़ी सी और नई लगेंगी। आपके जितने भी मार्क्स आ रहे हैं आप उससे बस आप 20 मार्क्स आप हर टेस्ट में टारगेट बनाओगे प्लस, समझ में आ गया? क्योंकि इस चीज को याद रखना, इसको बोलते हैं पावर ऑफ इंक्रीमेंटल प्रोग्रेस। यदि आप एकदम से ज्यादा बड़े टारगेट बनाओगे तो इनिशियल टेस्ट में वो अचीव हो जाएँगे, लेकिन एक आधा टेस्ट मान लो टेस्ट पेपर डिफिकल्ट आ गया, भाई साल भर एक जैसा नहीं चलता, आप इस बात को समझना। साल भर जो नीट की प्रिपरेशन होती है वो काफी अप एंड डाउन होती है, रोलर कोस्टर की तरह होती है, कभी अप जाओगे कभी डाउन जाओगे, कभी अप जाओगे कभी डाउन जाओगे, इट्स परफेक्टली नॉर्मल। तो इस चीज को आप कभी भी ये मत सोचना कि ये केवल आपके साथ ऐसा हो रहा है, ऐसा सभी के साथ होता है। आप विश्वास मानिए, I think मेरे पढ़ाए हुए कुछ टोटल मिला के 20,000 स्टूडेंट्स मेडिकल कॉलेज में होंगे, जो मेरे ख्याल से फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में ही होंगे। इसके अलावा बाकी जो पास आउट हो चुके हैं उनका मुझे नहीं पता। और इसमें से आप ये समझना कि 8 से 10 हजार स्टूडेंट्स तो ऐसे हैं जो कम से कम मुझसे जुड़े होंगे, ठीक है, अभी भी मुझसे जुड़े हुए हैं, कहीं ना कहीं से मुझसे जुड़े हुए हैं कि कोई ना कोई दिक्कत आती है वो मुझे कांटेक्ट करते रहते हैं। तो मैं उनको जो दिक्कतें आई, जो भी उनको दिक्कतें आई उस ड्यूरेशन में, मैं उन सारी दिक्कतों को, उन सारी दिक्कतों को आपको बताते चलूंगा, आप उनसे कहीं ना कहीं चीजों को रिलेट करते चलोगे। तो पहली चीज जो आपकी है, आप हमेशा, आप हमेशा टारगेट छोटे बनाओ। पहली चीज आप क्या बनाओगे, टारगेट आप जो है वो छोटे बनाओ, पहली चीज। अब सबसे पहले हम बात कर रहे हैं किसकी, फिजिक्स की। हम सबसे पहले सब्जेक्ट वाइज बात कर लेते हैं। तो फिजिक्स में जैसे मैंने आपको बताया था कि आप लोग सभी लोग, सभी लोग सबसे पहला काम आप जो करोगे वो आप करोगे हर संडे को, हर संडे को वन आवर जो है, वन आवर जो है, मैं इसीलिए आपको एक तरफ से सारी चीजें अभी बता रहा हूं कि हो सकता है आप लोगों का क्लास में मिस हो गया हो, आपने लेट ज्वाइन किया हो, आपको पता ना हो। आप वन आवर जो है वो बेसिक मैथमेटिक्स को आप देंगे। नोट करिए सभी लोग, वन आवर कंपलसरी आप लोग बेसिक मैथमेटिक्स को दोगे। याद रखना, नीट में रैंक लाना या सिलेक्ट होना बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट किस चीज पर डिपेंड करता है, बहुत ज्यादा क्रूशियल फैक्टर है जिस पर वो डिपेंड करता है, वो है आपका मैनेजमेंट। समझ में आ रहा है किस पे डिपेंड करता है? आपका पढ़ाई का मैनेजमेंट। ठीक है, केवल मैनेजमेंट से सिलेक्शन नहीं होता, केवल हार्डवर्क से सिलेक्शन नहीं होता, प्रॉपर मैनेजमेंट से हार्डवर्क करने से सिलेक्शन होता है। बात समझ में आ गई? मतलब दोनों चीजों को बैलेंस करना है। क्या करना है? दोनों चीजों को बैलेंस करना है। जैसे कार है, अब कार के चारों टायर में यदि एक टायर में हवा कम है और तीन टायर अच्छे हैं तो क्या कार चलेगी? नहीं चलेगी, है ना। मान लो पंचर है तो नहीं चलेगी। तो इसी तरीके से चारों सब्जेक्ट को हमको स्ट्रॉन्ग करना है प्रॉपर प्लानिंग के साथ में। पहली चीज तो आप संडे को आप बेसिक मैथमेटिक्स को आप टाइम दीजिए ही दीजिए, चाहे कुछ भी हो जाए, पहली बात। दूसरी बात, आप रोज रोज आप क्या करिए, आप डायरी बनाइए और उस दिन जो भी फॉर्मूला आ रहा है फिजिक्स का, जो भी फॉर्मूला आ रहा है, आप करंट टॉपिक से स्टार्ट करिए। अब आप जो पिछले टॉपिक्स चले गए आप उसको छोड़ दीजिए। जैसे सपोज करो एनएलएम चल रहा है, न्यूटन्स लॉज ऑफ मोशन चल रहा है, और इसके पहले आपका वन डी हो चुका है। मैं आपको एक एग्जांपल बता रहा हूं, मान लो आपका वन डी हो चुका है तो आप एनएलएम से स्टार्ट करिए। Always starts with current topic. किससे स्टार्ट करोगे? Always starts with current topic. हमेशा इस बात को याद रखो, हमेशा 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 आप किससे स्टार्ट करोगे? करंट टॉपिक से स्टार्ट करोगे। पहली चीज कि आप करंट टॉपिक से आप फॉर्मूले के को बनाना शुरू करो। आपकी जो फॉर्मूले की कॉपी है वो इस कॉपी इससे और छोटी हो जाए तो चलेगी, इतनी बड़ी होना चाहिए, इससे बड़ी आपकी कॉपी नहीं होना चाहिए, ठीक है। इससे छोटी भी हो जाए, मतलब ये आप समझना कि इसका यहां पर इसका थ्री फोर्थ हो जाए तो ज्यादा बेटर है। और एक पेज में आप एक फॉर्मूला लिखिए बस, लेकिन उसके नीचे आप जरूर लिखना कि वी क्या है, यू क्या है, ए क्या है, टी क्या है। जैसे मान लो आपने हाइगन्स डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट का फॉर्मूला लिखा लैम्डा डी अपॉन डी, तो लैम्डा क्या है, कैपिटल डी क्या है, स्मॉल डी क्या है, और ये कब अप्लाई होता है, आप इस चीज को उस पर लिखिए। हर दिन आप इसको करिए, आपको मैक्सिमम पांच मिनट लगेगा, कितना टाइम लगेगा बेटा? म्यूट कर लो। मैक्सिमम कितना टाइम लगेगा? पांच मिनट लगेगा मैक्सिमम। और इसको रोज रात को सोने से पहले आप इस बात को समझना, सोने से पहले का एक घंटे का टाइम, उठने के बाद का एक घंटे का टाइम, इस ड्यूरेशन को यदि आपने मैनेज कर लिया, आपकी पढ़ाई ऐसी नहीं ऐसे जाएगी। कैसे जाएगी आप मुझे बताओ? ऐसे नहीं जाएगी, ऐसे जाएगी। यदि आपने रात को सोने से एक घंटे पहले का टाइम और उठने के बाद का एक घंटे का टाइम आपने मैनेज कर लिया, तो अब इसको कैसे मैनेज करें? सबसे पहले जरूरी आपका फिक्स सोने उठने का टाइम। समझ में आ गया क्या जरूरी है? फिक्स सोने उठने का टाइम। यदि आप रोज सुबह छह बजे उठते हो तो छह बजे उठो। छह से सात का टाइम आपके लिए बहुत क्रूशियल है, ठीक है, जिसमें शुरू के थर्टी मिनट्स तो बहुत ज्यादा क्रूशियल है, बहुत ज्यादा क्रूशियल है। मैं आपको बिल्कुल एज अ एल्डर ब्रदर की तरह बात करूंगा। यदि मान लो आपको वॉशरूम में ज्यादा टाइम लगता है तो आप वो डायरी अपने साथ में लेकर जाओ। समझ में आ गया? वो आप डायरी अपने साथ में लेकर जाओ। कौन सी डायरी? जिसमें आपने फॉर्मूले नोट किए थे। समझ में आ रहा है? आप बिल्कुल उसको, आप बिल्कुल उसको आप अपने साथ में लेकर जाइए। आपका शुरू का जो आधा घंटे बहुत प्रीशियस, उसके बाद जो आधा घंटे वो फिफ्टी परसेंट प्रीशियस, ये इंपॉर्टेंट है। सोने के पहले का एक घंटा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। इस ड्यूरेशन में सबकॉन्शियस माइंड एक्टिवेट होना शुरू होता है। रात को सोने से एक घंटे पहले सबकॉन्शियस माइंड एक्टिवेट होना शुरू होता है और उठने के बाद तक, उठने के बाद तक एक घंटे तक वो एक्टिवेट रहता है। आप देखना, आप सो के उठते हो, आपको ड्रीम्स याद रहते हैं, और जैसे ही एक घंटा हो जाता है आप ड्रीम्स भूल जाते हो, भूल जाते हो ना। रीजन क्या है? क्योंकि उस समय सबकॉन्शियस माइंड एक्टिवेट होता है और यही वो टाइम है जो आपकी, आपके एटीट्यूड को डिसाइड करेगा। इस ड्यूरेशन में मान लो आप डिप्रेसिंग वीडियोस देख रहे हो, आप कोई भी चीज देख रहे हो, ठीक है, आप कोई भी रील्स देख रहे हो, तो आपने अपने सबकॉन्शियस को हेवायर कर दिया। आप वीडियो देख रहे हो, कभी कोई कॉमेडी वाला, कभी आप मोटिवेशन वाला, कभी आप देख रहे हो नीट दोबारा होगा कि नहीं होगा, तो ये सारी चीजों से आप क्या कर दे रहे हो आप मुझे बताओ? आप अपने आप को हेवायर कर दे रहे हो। हेवायर मतलब अपने पूरे दिमाग को जिगजैग कर दे रहे हो, और यदि ये दिमाग जिगजैग होगा तो कभी भी आउटपुट प्रॉपर नहीं आएगा। आप इस बात को बहुत अच्छे से समझना। तो इस चीज को आप याद रखो, सोने से एक घंटे पहले तक मोबाइल का इस्तेमाल मत करो। नोट करो इस चीज को, नोट करो इस चीज को। सोने के एक घंटे पहले मोबाइल इस्तेमाल नहीं करना, उठने के एक घंटे बाद आपको मोबाइल इस्तेमाल नहीं करना। समझ में आ गया? दूसरी चीज क्लियर हो गया। तीसरी चीज, अब ये दूसरी चीज मैंने आपको बता दी मोबाइल का। तीसरी चीज हम बात कर रहे हैं केमिस्ट्री की। केमिस्ट्री में भी जैसे मान लीजिए आप यदि फिजिकल की बात कर रहे हैं, अभी मान लो मैं फिजिकल से बात कर रहा हूं, तो फिजिकल केमिस्ट्री में भी आप क्या करिए, एक डायरी बना लीजिए किस चीज का, फॉर्मूले की। कौन सी डायरी बना लीजिए? फॉर्मूले की डायरी बना लीजिए। या फिर आप ऐसा कर सकते हो कि मान लो ये डायरी है तो इसमें आगे से आप फिजिक्स का बना लीजिए, पर फ्रंट पेज से आप फिजिक्स का बना लीजिए और पीछे वाले पेज से आप केमिस्ट्री का बना लीजिए। मतलब कैसे, जैसे सपोज करो ये फ्रंट पेज है तो इसमें फ्रंट पेज में आप किसको बना लीजिए, फिजिक्स से शुरू कर दीजिए ऐसे, और लास्ट पेज में उल्टा करके आप शुरू कर दीजिए किस चीज को, केमिस्ट्री के फॉर्मूले लिखने के लिए। केमिस्ट्री के फॉर्मूले बहुत कम होते हैं, बहुत जल्दी आपका जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। ये चीज हो गई, तो आपको ये चीज अच्छे से समझ में आ गई। रोज रात को सोने से पहले पांच मिनट इन फॉर्मूले को दो, फाइव फॉर्मूला इन अ डे कर सकते हो? बताओ जरा, क्या ये काम कर सकते हो? मैं आपको वो चीजें बताऊंगा जिससे एवरेज और बिलो एवरेज बच्चा भी सिलेक्ट और टॉप रैंक पर आ सकता है। तो आप क्या करोगे? आप करोगे कि आप केवल पांच फॉर्मूले आप पर डे पढ़ोगे। मैंने आपको फिजिकल का भी बता दिया, फिजिक्स का भी बता दिया, समझ में आ गया। अब बायो में हमेशा इस चीज को आप याद करो रखो कि आप बहुत ज्यादा सजा के नोट्स मत बनाओ, नोट्स को दूर दूर लिखो। नोट्स बनाने में आपके ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। मेरी बात समझ में आई? नोट्स बनाने में आपका बहुत ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं होना चाहिए। यदि आपका बहुत ज्यादा टाइम नोट्स बनाने में वेस्ट होगा तो वो अननेसेसरी वेस्ट हो गया। समझ में आया? अब आप हमेशा इस बात को याद रखो कि जब भी क्लास स्टार्ट होने वाली है, जब भी क्लास स्टार्ट होने वाली है, आप पांच मिनट में जल्दी से पिछली क्लास के नोट्स आप खटाखट पलटो, बस पेज आप पढ़ नहीं पा रहे तो बस आप ऐसे पलट दो। अब विश्वास मानो आपका दिमाग प्रोसेस कर लेगा। और जब मैं क्लास में रिवाइज करने आऊंगा तो आप खुद देखोगे अब आपको रिवीजन कम लगेगा। तो आप देखना आपको क्या करना है। पहली चीज, जैसे ही आपकी क्लास खत्म हुई, जैसे ही आपकी क्लास खत्म हुई, आपके पास दूसरा सब्जेक्ट की क्लास शुरू होने के बीच में पंद्रह मिनट का गैप है। आप पांच मिनट में जल्दी से आप क्या करिए, जो आपने पढ़ा था, जो आपने पढ़ा था उसको मेंटली रिकॉल करो। जैसे मान लो पहले आपने पढ़ा था, सपोज करो पहले आपने पढ़ा था gram positive versus gram negative आपने पढ़ा था, ठीक है, आपको याद आ गया, आप खुद मेंटली रिकॉल करो, फटाक से उसमें नोट कर लो gram positive versus gram negative, आपने बस टॉपिक नोट किया। फिर इसके बाद में आपने क्या पढ़ा था आप मुझे बताओ जरा। आपने एक्सटेंशन मान लो मीजोसोम पढ़ा था, मीजोसोम का बस नाम लिख लो और मीजोसोम के बारे में सोचो, मीजोसोम के बारे में सोचो, आपको क्या याद आ रहा है, इमीडिएटली अभी क्लास हुई है, आपको क्या याद आ रहा है। दूसरी चीज, तीसरी चीज आप फिर देखो उसमें कौन से टॉपिक आए। इस तरीके से आप इमीडिएटली क्लास के बाद सोचो, आपको हर सब्जेक्ट में ऐसा करना है। जैसे मान लीजिए आपकी पहली क्लास मान लो आप फिजिक्स की आप कर रहे हो, तो फिजिक्स में आप पांच मिनट का आप गैप लेके आप कम से कम आप इस चीज को सोचो कि आज सर आए थे तो सर ने आज दो घंटे की क्लास में कितना कितना आप मुझे बताओ जरा काम की चीजें थी, उसको बस आप सोचते जाओ। इससे क्या होगा, अभी जो आपने पैसिव लर्निंग करी थी अब आपका दिमाग एक्टिव लर्निंग पर शिफ्ट होगा। जब एक्टिव लर्निंग पर शिफ्ट होगा तो याद रखना आपको चीजें जो पैसिव लर्निंग में आपको पांच दिन तक याद हो रही थी, आपको एक्टिव लर्निंग में वही चीजें आपको बीस दिन तक याद रहेंगी। आपका टेस्ट का परफॉर्मेंस बढ़ जाएगा पांच मिनट देने पर। अगले दिन वापस इसको रिवाइज करो, बीच में आप जो पढ़ रहे हो वो तो ठीक है, उसके बाद अगले दिन क्लास शुरू होने से पहले वापस पांच मिनट में अब आपके पास नोट्स थे, जल्दी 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 पलटो। तो क्या करोगे, क्लास के बाद के पांच मिनट और क्लास शुरू होने के बाद पांच मिनट इसको मैनेज कर सकते हो।
इसको मैनेज कर सकते हो? समझ में आ रहा है? क्योंकि मैं चाहता हूं, मैं चाहता हूं कि भाई सारे के सारे स्टूडेंट्स, सारे के सारे स्टूडेंट्स फुल स्कोर करें, और स्कोर करने के बाद में ऐसा नहीं मेरे सब्जेक्ट में, मैं आपको बाकी सब्जेक्ट में भी गाइड करता चलूंगा। समझ में आ गया? बाकी सब्जेक्ट में भी मैं आपको गाइड करता चलूंगा कि आपको क्या-क्या काम करना है, क्या-क्या चीजें आपको करते जाना है। फिजिक्स का मैंने आपको बता दिया, केमिस्ट्री का मैंने आपको बता दिया, अभी मैंने आपको इंडेक्स बनाना बता दिया। तो मेरी बातें क्या आपको सभी को समझ में आई? तो ये आपका भी एक वीक का टारगेट है। क्या-क्या टारगेट है? सोने उठने का टाइम फिक्स करो, नोट करो पॉइंट। सोने उठने का टाइम, सोने उठने और खाने का टाइम फिक्स करो, ये आपका एक वीक का टारगेट है। टारगेट सोने उठने और खाने का टाइम फिक्स करना है, ठीक है। दूसरा टारगेट आपका, सोने से एक घंटे पहले और उठने के एक घंटे बाद तक आपको मोबाइल को यूज नहीं करना। उस ड्यूरेशन में आपको फॉर्मूले को करना है। यही वो ड्यूरेशन है जो आपकी ऑर्गेनिक केमिस्ट्री को सबसे स्ट्रॉन्ग करेगा। मैं आपको आगे बताऊंगा ऑर्गेनिक केमिस्ट्री कैसे करनी है, क्योंकि मेरा ये टारगेट है कि मैं आप सभी लोगों के सारे सब्जेक्ट का सिलेबस जो है वो दिसंबर तक खत्म करवा दूं। जनवरी से पहले हम शुरू करेंगे, जनवरी से हम शुरू करेंगे पार्ट टेस्ट, ठीक है, पार्ट टेस्ट प्रिडिक्टेबल, फिर शुरू करेंगे पार्ट टेस्ट अनप्रिडिक्टेबल, और उसके बाद में हम शुरू करेंगे क्या, अपने मेजर टेस्ट। यदि आपने इतना कर लिया, विश्वास मानना, मैं इंस्टीट्यूट का नाम नहीं बताऊंगा, कई सारे ऐसे इंस्टीट्यूट हैं जिनमें मैंने, मैंने करिकुलम सेट किया हुआ है टॉपर्स स्टूडेंट्स के लिए, और आज वहां से टॉपर्स निकल रहे हैं। केवल लास्ट इंस्टीट्यूट नहीं, इसके पहले भी जो इंस्टीट्यूट थे उन इंस्टीट्यूट में भी मैंने टॉपर्स करिकुलम बनाया है और उसको पढ़ते हुए इवन उसी को आईआईटी में फॉलो किया गया है, और ऐसा भी हुआ है कि एक साल में टॉप टेन में वहां से छह सात बच्चे आए हैं। समझ में आ रहा है? तो आप इस चीज को समझना, मैं आपको वो चीजें सिखाऊंगा, मैं आपको वो चीजें सिखाऊंगा जिससे आप अपने आप को इनहेंस कर पाओगे। समझ में आ गया? तो ये आपका एक हफ्ते का टारगेट है। सभी को ये बात समझ में आ गई? सोने उठने का टाइम फिक्स करना, सोने उठने खाने का टाइम फिक्स करना, दूसरी चीज, दूसरी चीज सोने से एक घंटे पहले फोन यूज नहीं करना, उठने के एक घंटे बाद फोन यूज नहीं करना, फॉर्मूले की आपको क्या बनानी है, कॉपी बनानी है। और चौथा काम, पांच मिनट क्लास के बाद रिकॉल करना है, और क्लास शुरू होने के पांच मिनट पहले आपको रिकॉल करना है। क्या इतना काम कर सकते हो? क्या इतना काम कर सकते हो? कर सकते हो, बस हैंड रेस कर दो। इतना काम आप कर सकते हो तो हैंड रेस कर दो। बिल्कुल सिंपल सी चीज है, हैंड रेस कर दो, बिल्कुल सिंपल सी चीज है। इतना काम बस आप करते जाओ, हैंड इतना बस आप काम करते जाओ, आप देखते जाओगे, आप देखते जाओगे, चीजें जो है वो प्रॉपर आपकी, आपके हाथ में आती जाएंगी। बिल्कुल छोटे छोटे से मेजर्स हम लेंगे, हम कोई ज्यादा बड़े मेजर्स नहीं लेंगे। समझ में आ गया? तो ये मैंने आपको एक हफ्ते का टारगेट दे दिया।
समझ में आ गया? ये मैं क्लास में भी बात कर सकता हूं, लेकिन यहां पर आप लोग सामने जब मैं आपसे ऐसे पर्सनली बात करूंगा तो आपको और अच्छा लगेगा कि आपको टारगेट मिलते जा रहे हैं। तो मुझे बताओ, मैंने आपको चार टारगेट दे दिए, मैंने आपको चार टारगेट दे दिए, चारों टारगेट के बारे में मैं आपको नेक्स्ट वीक में पूछूंगा कितने लोगों ने वो टारगेट को अचीव कर लिया, ये मैं आपको नेक्स्ट वीक में पूछूंगा, ठीक है। अब मुझे बताइए, अब हम बात कर रहे हैं किस चीज की बात कर रहे हैं, अब चीजों से रिलेटेड जो आपको दिक्कतें आ रही हैं। देखो दिक्कतें आएंगी, आप इस बात को समझना। आप यदि किसी जैसे मेरे प्रीवियस इंस्टीट्यूट से आप कंपेयर करोगे तो उनके पास जो चीजें आई हैं वो कई लंबे टाइम के बाद में वो धीरे धीरे इंप्लीमेंट होके आई हैं, तो हमको थोड़ा सा टाइम लगेगा, लेकिन हम कोशिश करेंगे कि वो बहुत जल्दी हो जाए, इतना नहीं कि लंबा टाइम लगेगा, एक डेढ़ महीने में हम सब सेट कर लेंगे। मुझे बताओ, आपको जूलॉजी पढ़ाना शुरू किया है, पहली बार आपको जूलॉजी पढ़ा रहा हूं, आप लोग पहली बार मुझसे जूलॉजी पढ़ रहे हो, मुझे बताओ क्या आपको सब कुछ अच्छे से समझ में आ रहा है? बताइए जरा, यह समझ में नहीं आ रहा। जैसे आज अभी मैंने रीस्टार्ट बैच में वो काम किया कि डीपीपी मैंने कराई अलग तरीके से, कल आपके बैच में कराएंगे अलग तरीके से, आज वाली क्लास जो है वो मैं अपलोड भी कर दूंगा यूट्यूब पे, तो मान लो आप में से कई लोग होंगे वो उसको देख भी लेंगे कि यदि उनका मिस हो गया तो वो उससे और अच्छे से देख लेंगे। तो आप मुझे बताइए, क्या आपको अच्छे से जूलॉजी बढ़िया से समझ में आ रही है? कोई आपको डाउट तो नहीं आ रहा? कोई आपको दिक्कतें तो नहीं आ रही? बताइए जरा, क्या आपको अच्छे से कॉन्सेप्ट्स क्लियर होते जा रहे हैं? क्लियर होते जा रहे हैं? आप कमेंट्स करते जाइए, आप कमेंट्स करते जाइए, कमेंट्स करते जाइए। अब ये जो हैंड रेज वाला ऑप्शन था इसको हटा दीजिए, जिससे मुझे पता चलेगा। हैंड रेज वाला हटा दीजिए। किसी को स्पेशल जो है मुझे बताइए, किसी को इस चीज को लेके कोई दिक्कत तो नहीं आ रही? सभी को ये चीज क्लियर है? पांच बार लिख के रिवीजन कैसे करें? सुबह उठने के एक घंटे के अंदर एंजाइटी होती है, एफिशिएंसी डेवलप हो जाती है। मैंने आपको बोला ना, देखिए सबसे पहली बात आपको पांच बार लिख के कैसे रिवाइज करना है, अभी मैंने आपको बताया, आपको इंडेक्स के थ्रू करना है। आपको क्या करना है, जैसे आपने सोचा कि आज हमने पहला टॉपिक पढ़ा मीजोसोम, हमने क्या पढ़ा, मीजोसोम पढ़ा। तो अब मुझे बताओ, जैसे आपको पीछे बोर्ड दिखाई दे रहा है क्या? क्या आपको पीछे बोर्ड दिखाई दे रहा है? ध्यान से देखना, यहां पर आप देखिए, जैसे मान लीजिए मीजोसोम, तो मुझे बताओ कुछ नहीं, आपने मीजोसोम किया, आपने क्या किया, आपको पांच बार लिखना था, आपने सोचा कि ये आपने डायग्राम बनाया, ये देखो जरा इसका एक्सटेंशन है, ये क्या क्या काम करती है, सेल वॉल बनाती है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन बनाती है, सिंथेसिस करती है, सिक्रीशन करती है, डीएनए का रेप्लिकेशन कराती है, सेपरेशन ऑफ डॉटर न्यूक्लियस करती है। हो गया एक बार, हो गया एक बार कि नहीं हुआ?
समझ में आ गया? आपको पूरा डिटेल में नहीं लिखना है, आपको उसकी पूरी की पूरी आपको कहानी नहीं लिखनी है, आपको इस तरीके से क्विक वे में रिवीजन में जाना है। समझ में आया? और बोलते हुए चलना है। कैसे चलना है? बोलते हुए। सेल वॉल, प्लाज्मा मेम्ब्रेन, आप मुझे बताओ synthesis and secretion, DNA replication, और आप मुझे बताओ separation of daughter nucleus, respiration, excretion. तो आप इस तरीके से आप करिए। आप जैसे देखो, देखो दो पॉइंट मिस हो गए, दो पॉइंट क्या हो गए, मिस हो गए। कौन कौन से पॉइंट मिस हो गए? दो पॉइंट। तो यहां पर मैंने लिख दिया रेस्पिरेशन एंड एक्सक्रीशन। अब जब मैं इसको दोबारा रिवाइज करूंगा, मैंने देखा मीजोसोम, फिर से मैंने डायग्राम बनाया, तो अब मुझे बताओ, अब मैंने लिख दिया सेल वॉल, यहां पर मैंने लिख दिया सेल मेम्ब्रेन, यहां लिख दिया सिक्रीशन, यहां पर लिख दिया सिंथेसिस, यहां लिख दिया डीएनए रेप्लिकेशन, यहां पर क्या लिख दिया सेपरेशन, यहां लिख दिया रेप्लिकेशन, यहां लिख दिया रेस्पिरेशन, यहां लिख दिया एक्सक्रीशन। हो गया। आप देखो जरा कितने कम टाइम में हो रहा है। तो आप इस बात को समझना, एक बार आपको इस तरीके से लिख के रिवाइज करने में हार्डली दस मिनट लगेंगे। आप मुझे बताओ एक लेक्चर को लिखने में आपको क्या दस मिनट से ज्यादा लगेंगे? अभी करके देखना आप, अभी करके देखना आप, आपको नहीं लगेंगे। समझ में आ गया? और जब आप ऐसा करोगे, जब आप ऐसा करोगे तो आपके कॉन्सेप्ट स्ट्रांग होंगे। क्यों? देखो आप एक बार किसी चीज को पढ़ रहे हो तो आपके जो कनेक्शन है वो कैसे जा रहे हैं, सिनेप्स से एक बार चीज गई, सिनेप्स से एक बार चीज गई, लेकिन अब ये सिनेप्टिक कनेक्शन वीक है। यदि आप बार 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 ले जा रहे हो तो ये सिनेप्स काफी स्ट्रांग हो जाएंगे। तो लास्ट में जब आप रिवाइज करोगे ना तो ये स्ट्रॉन्ग सिनेप्स आपके काम आएंगे। देखो पढ़ता हर कोई है, आप इस बात को समझना, पढ़ता हर कोई है, लेकिन सिलेक्ट और रैंक वो लेकर आता है जो बार बार लिख के रिवाइज करता है। आपको इस तरीके से लिख के रिवाइज करना है। सभी का क्लियर हुआ? ये पहला क्वेश्चन डन। दूसरा, आप मुझे बताओ, सुबह उठने के एक घंटे के अंदर एंजाइटी होती है, एंजाइटी होती है, एफिशिएंसी कम हो जाती है। ये धीरे धीरे बनेगा आपको, समझ में आ रहा है। और जब भी आपको एंजाइटी आए, जब भी आपको एंजाइटी आए, सबसे पहले तो आप सुबह उठ के खाली पेट, बिना ब्रश किए हुए, बिना ब्रश किए हुए, क्योंकि हमारा सलाइवा अल्कलाइन होता है और हमारा जो एब्डोमेन होता है वो एसिडिक होता है। आप क्या करिए, आप दो ग्लास पानी पीजिए। आप तांबे का लोटा ले लो, बिल्कुल सिंपल सा है, ज्यादा महंगा नहीं आता। आप तांबे का लोटा ले लो, तांबे के लोटे में आप बढ़िया से क्या करो, जिसमें दो ग्लास पानी आ जाए, आप उसको रात को भर के अपने जहां पर आप सोते हो वहां पर रख दो, ठीक है। आप वहां पर रख दो, कुछ ऐसे लकड़ी वकड़ी के उस पर रखना हो, चार्ज हो जाता है, ठीक है। अब इसके बाद में आप क्या करिए, बहुत ही सिंपल सी चीज है, आप क्या करोगे, आप सुबह उठ के उसको थोड़ा सा कुनकुना कर लो। आप क्या कर लो, उसको थोड़ा सा कुनकुना कर लो। आप देखो सात दिन दस दिन के अंदर आपका माइग्रेन ठीक हो जाएगा, आपको इंडाइजेशन की प्रॉब्लम आपकी ठीक हो जाएगी, आपकी एंजाइटी ठीक हो जाएगी, आपका चेहरा डिफरेंट दिखने लगेगा। क्योंकि जितने भी टॉक्सिन्स हैं, जितने भी टॉक्सिन्स हैं वो आप मुझे बताइए वो निकलने लगेंगे। समझ में आ रहा है? जो सारे के सारे टॉक्सिन जो इकट्ठे हो गए किडनी में, वो सारे बाहर हो जाएंगे। देखो हम जो खाना खाते हैं ना, जो हम खाना खाते हैं ना, उसमें बहुत टॉक्सिन होते हैं, उसमें बहुत सारे टॉक्सिन्स होते हैं।
बहुत सारे केमिकल्स होते हैं और वो सारे जाके किडनी में इकट्ठे भी हो जाते हैं। हम पानी कम पीते हैं, आप सुबह दो ग्लास पानी पी लोगे, फ्रीक्वेंट आपको यूरिनेशन होगा, बार बार टॉयलेट जानी पड़ेगी, लेकिन घबराना नहीं, कोई बात नहीं, किडनी साफ हो रही है। तो ये काम आपको समझ में आ गया, क्लियर हो गया। तो ये काम आप करना। दूसरा काम, राइट नॉस्ट्रिल को क्लोज करो, लेफ्ट से 50 टाइम कर लिया करो, एंजाइटी खत्म हो जाएगी। क्या हो जाएगी? एंजाइटी खत्म हो जाएगी। तो आई थिंक आपको टीचिंग में कोई दिक्कत नहीं आ रही है और डीपीपी बहुत अच्छी क्वालिटी की है। हाँ, ये हो सकता है थोड़ा सा अपलोड करने में आगे पीछे हो गई होंगी, मैंने आपसे फिर बोला थोड़ा सा मुझे टाइम दो, चीजों को प्रॉपर अच्छे से हो जाने दो, सब अच्छा होता जाएगा। समझ में आ गया, इसमें हो गया। अब इसके अलावा, इसके अलावा और वीडियो सॉल्यूशन जो है मैंने आपको बताया किस तरीके से होगा, मैं आपको क्लास में ही कराऊंगा, मैं आपको क्लास में ही प्रैक्टिस कराऊंगा। आपका केवल एक ही काम है, आप नोट्स को multiple times, multiple times, multiple times करिए। समझ में आ गया कितनी बार करना है आपको? मल्टीपल टाइम्स करना है। अब मुझे बताओ, आपको ऐप से रिलेटेड आपको कुछ दिक्कतें आ रही होंगी, ठीक है, जैसे कुछ दिक्कतें आपको आ रही होंगी। पहली दिक्कत आपकी होगी कि जैसे लैग हो जाता है, we are working on it, हम उस पर वर्क कर रहे हैं। समझ में आ गया। दूसरी चीज आप मुझे बताओ, ऑटोमेटिकली क्या हो जाता है, बैक हो जाता है, हम लोग इस पर भी वर्क कर रहे हैं, हम लोग इस पर भी वर्क कर रहे हैं, ठीक है। आप मुझे बताओ जरा, ये दो प्रॉब्लम हो गई। इसके बाद तीसरा, अपलोड होने में, क्लास खत्म होने के बाद अपलोड होने में टाइम ज्यादा लगता है, हम उसके ऊपर वर्क कर रहे हैं, टेक टीम को बोला है, टेक टीम वर्क कर रही है इसके ऊपर पूरी तरह से, पूरी कोशिश कर रही है, वो जल्दी से जल्दी ठीक हो जाएगा, ठीक है। अब आपके क्या क्वेश्चन आए? सर मेरे 600 आ रहे हैं, क्या 2025 के लिए पढ़ूं? बिल्कुल पढ़ना चाहिए आपको, समझ में आ गया। जब तक काउंसलिंग में आपको नहीं मिल जाता आपको बिल्कुल पढ़ना चाहिए, बिल्कुल आपको पढ़ना चाहिए। Sir backlog in chemistry and physics कैसा पूरा करें? मैं आपको फिर एक स्टोरी सुनाता हूं बैकलॉग से रिलेटेड, मैं आपको फिर से एक स्टोरी सुनाता हूं। आप मुझे बताओ, आप मेडिकल कॉलेज में पहुंच गए, डॉक्टर बन गए, वहां से आप बढ़िया सर्जन बन गए। सर्जन बनने के बाद में आप सर्जरी कर रहे हो, बड़ी लंबी सर्जरी चल रही है। अब आपको पता चला कि सडनली एक रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट हो गया, आरटीए हो गया, बहुत सारे पेशेंट आ गए जिनका जबरदस्त एक्सीडेंट हुआ। तो मुझे बताओ, क्या आप चलती हुई सर्जरी को छोड़ के उन पेशेंट को देखने जाओगे क्या? और यदि आप जाओगे तो ये पेशेंट जिसको आप कर रहे हो वो भी मर जाएगा, और जिनको आप देखने जाओगे वो भी नहीं बच पाएंगे, क्योंकि आपका दिमाग तो उस पेशेंट में लगा हुआ है, है ना। पता चले आप इस पेशेंट की जो है वो किडनी का ऑपरेशन कर रहे थे, उसकी किडनी अच्छी थी, बस किडनी निकालने ही वाले थे, आपने जाके उसकी किडनी निकाल दी। समझ में आ रहा है? उसके गॉल ब्लैडर में दिक्कत थी, आपने जाके इसकी किडनी निकाल दी। तो आप इसी तरीके से बैकलॉग होता है, आप हमेशा करंट टॉपिक से स्टार्ट करो। आपका जो करंट टॉपिक चल रहा है आप करंट टॉपिक से स्टार्ट करो। कम से कम 20 दिन तक आप पुराने टॉपिक को देखो ही मत, ऐसे समझ लो कि वो टॉपिक खत्म हो चुके हैं, वो टॉपिक क्या हो चुके हैं, खत्म हो चुके हैं। बात समझ में आया? तो आप इस तरीके से आप क्या करोगे कि उन 15 दिन तक, क्योंकि आपकी रिदम बनना जरूरी है। अभी आपने पढ़ाई काफी दिन नहीं करी है तो आपकी रिदम ब्रेक हो गई है। मान लो आप बीच में एक हफ्ते बीमार हो गए, मान लो क्या हो गया कि आप शादी में चले गए, आपकी रिदम टूट गई, तो आप पुराने टॉपिक को स्टार्ट कम से कम पंद्रह दिन तक मत करो। सर टेस्ट में आएगा, नंबर कम आएँगे, टेस्ट के नंबर से जो डर गया वो सिलेक्ट कभी नहीं होता। अपने दिमाग में लिख लो, टेस्ट के नंबर से जो डर गया वो सिलेक्ट नहीं होता। दे आर डायग्नोस्टिक टेस्ट, वो डायग्नोस्टिक टेस्ट हैं। ऐप इशू क्या है? लाइव क्लास में डेटा ज्यादा यूज होता है। चलो इसके ऊपर हम वर्क करते हैं कि क्यों ज्यादा डेटा। आई थिंक कैमरे की क्वालिटी चेंज हो गई है, इसके बाद में डेटा जो है वो मेरे ख्याल से पहले से तो बेटर हुआ है, पहले से तो बेटर हुआ है। क्यों जी बेटर हुआ है ना पहले से, अब और उसमें इंप्रूवमेंट हो जाएगा। और मुझे बताइए, चलो ये तो मैंने बता दिए सारे क्वेश्चंस के मैंने आपको और जवाब दे दिए। अब आप मुझे बताइए, आपके यदि कोई क्वेश्चन है, पर्टिकुलर क्वेश्चंस हैं, तो जिन लोगों के क्वेश्चंस हैं वो क्वेश्चंस पूछ सकते हैं, एक एक करके पूछ सकते हैं। किसी को ऐप्स रेट से पूरा कॉन्सेप्ट एंड इसको क्लियर हो गया। डाउट कहां पूछें? अरे बायो में डाउट आता है क्या? और आप डाउट वहां पर लिख दिया करो, अगले दिन क्लास में आपका डाउट क्लियर हो जाएगा। समझ में आ गया? डाउट आपका क्लियर हो जाएगा, बस आप पहले एनसीईआरटी उठा लोगे तो आपको डाउट्स आ जाएँगे। ठीक है, आई थिंक मुझे बताओ डाउट्स तो नहीं आते होंगे ना? मैं पढ़ाता हूं, इतने ज्यादा डाउट्स तो नहीं आते कि आते हैं? बताओ जरा, डाउट्स आते हैं या नहीं आते? क्लास के बीच में नींद बहुत आती है, बैठे रहते हो, बैठे रहते हो तो नींद आएगी आएगी। थोड़ी एक्सरसाइज करो, माइटोकॉन्ड्रिया का नंबर इनहेंस करो, बैठे रहते हो ऐसे बिल्कुल, तो जितना फूड है, जितना फूड है, जितनी एनर्जी है वो सब यूटिलाइज हो जाती है। कम माइटोकॉन्ड्रिया, कम एनर्जी, तो फिर लेथार्जी तो आएगा ही। फिर बिल्कुल एनाकोंडा की तरह, क्रोकोडाइल की तरह ऐसे मुंह खोलोगे, है ना, कि पता चले मुंह खोला और मोबाइल ही अंदर चला गया। ठीक है, इतने जम के खोलोगे। तो इसके लिए थर्टी मिनट्स कम से कम आप एक्सरसाइज करो। आप कुछ नहीं कर सकते तो सूर्य नमस्कार कर लो, या फिर रनिंग कर लो, या फिर आप जो है वो साइकिलिंग कर लो। अभी से आदत डालो, ये चीज आपको लास्ट में बहुत ज्यादा काम आएगी, याद रखना, ये बहुत ज्यादा काम आएगी। और फिर भी कुछ नहीं कर सकते तो रूम बंद करो, रूम बंद करो, मोबाइल में गाने लगाओ और डांस शुरू कर दो, डांस शुरू कर दो। पुष्पा के अभी बहुत सारे गाने आए हैं, पुष्पा के बहुत सारे गाने आए हैं, उन पर डांस कर सकते हो अच्छे से। ठीक है, और बताओ मुझे, और क्या क्वेश्चन है आपका? एक बार जरा इस तरफ से वो करिए, लिस्ट दिखाइए, लिस्ट से पता चल जाएगा। लिस्ट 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 व्यू, आ, जो ऊपर से, हाँ ये मोहम्मद उमर का को अनम्यूट करिए।
हाँ मोहम्मद, अब मुझे बताइए।
सर डाउट ये था मेरा कि जो टेस्ट में जो है क्वेश्चन ऑप्शन रॉन्ग होते हैं कभी कभी।
हाँ वो अपलोडिंग प्रॉब्लम आ रही है ना बेटा, वो अपलोडिंग प्रॉब्लम है, हमको पता है। एक्चुअली ऐप में ऑटोमेटिकली जो है ना वो गड़बड़ हो जा रहा है, समझ में आ गया? तो उस पर हम लोग वर्क कर रहे हैं। जैसे आप जानते हो ऐप पे कोडिंग वगैरह चीजें होती हैं, तो कई बार वो चीजें क्या हो जाती हैं, जिगजैग हो जाती हैं, तो उसकी वजह से वैसा हो रहा है। आपको धीरे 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 सारी चीजें अच्छे से हो जाएंगी। बाकी दूसरा जो है आपका, अ, जो टेस्ट का पीडीएफ, तो टेस्ट का पीडीएफ आपका आपसे अपलोड होने लगेगा। ये चीज नोट कर लीजिए, टेस्ट पीडीएफ अपलोड। ये मेरे पास क्वेश्चन आ गया है, test PDF upload. Test PDF जो है वो आपको नेक्स्ट डे अपलोड हो जाएगा, टेस्ट पीडीएफ अपलोड, ठीक है। टेस्ट का पीडीएफ आपका अपलोड हो जाएगा, ठीक है, ये आपका पहला, ठीक है। दूसरा बेटा खुद ही जो है वो म्यूट की कर लिया करो। फिर मुझे बताओ अविनाश दास, अविनाश दास को जो है वो अनम्यूट करिए, एक तरफ से करते जाइए। हाँ अविनाश बताइए।
Hello sir.
हाँ अविनाश बताइए।
Hello sir.
हाँ हाँ बताइए।
अ, सर सुबह जो एनर्जी सर जो रिवाइज करने के लिए लगता है, अ, तो सर दिन में चार क्लास होती है सर।
हाँ हाँ
अ, तो सर इलेवेंथ भी मैं कर रहा हूँ और ट्वेल्थ में KAAMYAAB Batch से कर रहा हूँ सर।
ठीक है। अब एक काम करिए, आप लोग जो ट्वेल्थ का है, ट्वेल्थ से आप केवल जूलॉजी सेक्शन करिए, ठीक है। जूलॉजी की दो से तीन क्लास होती है, केवल जूलॉजी सेक्शन कर लीजिए और बस आप उसको करिए। बाकी जो है आप बॉटनी और जूलॉजी, बाकी पूरा का पूरा आप अपने RESTART से देखो, RESTART से आप बॉटनी जूलॉजी करो और आपको यदि टाइम मिल जाए तो आप ट्वेल्थ क्लास से केवल जूलॉजी कर लो। समझ में आ गया? अ, सर डाउट सेक्शन में डाउट पूछते हैं बट वो आंसर नहीं आया अभी तक, वहां पर कोई टाइप नहीं करेगा, मैं ही हूं क्योंकि मुझे ही टाइप करना पड़ेगा, ठीक है। तो आपका जो डाउट है वो डाउट सेक्शन में अगले दिन मैं क्लास में कवर कर दूंगा। समझ में आया? तो ये आपकी चीज क्लियर हो गई। सर मेरी फैमिली ज्वाइंट है, बहुत डिस्ट्रैक्शन होता है, पढ़ने में कंसंट्रेशन नहीं कर पाते। आप सुबह जल्दी उठ के पढ़ना शुरू करो, ठीक है। याद रखना इंडिया में 99% लोग जल्दी नहीं उठते। आप लोग सुबह तीन बजे उठ का उठ के पढ़ना शुरू करो। एक बात बता रहा हूं, एक चीज याद रखना, सुबह जल्दी उठने वाले रेयरली हारते हैं, ये फैक्ट की बात है। मैं क्लास में ओपनली इसीलिए ऐसे नहीं बोल सकता क्योंकि कई सारे बच्चों की आदत होती है, बहुत टाइम से आदत है जो लेट नाइट तक पढ़ते हैं, बट ये फैक्ट की बात है, सुबह उठने वाले, सुबह ऊर्जा बहुत ज्यादा होती है। आप जिस रिलीजन के हो उस रिलीजन के जो पुण्य, आप ये समझिए जरा, जो पावरफुल लोग होते हैं वो उस समय प्रेयर कर रहे होते हैं, तो उस समय कलेक्टिवली अर्थ की पॉजिटिव एनर्जी बहुत ज्यादा होती है तीन बजे से लेके पांच बजे के बीच में।
तो इस ड्यूरेशन में, इस ड्यूरेशन में उठने वाले और पढ़ने वाले रेयरली हारते हैं, याद रखना इस बात को। ये मैं आपको बिल्कुल फैक्ट की बात बता रहा हूं। तो आप यदि उठ सकते हो तो आप उठ के करिए, और तीन बजे से लेके आप यदि करेंगे तो आपको ज्वाइंट फैमिली में दिक्कत नहीं आएगी कभी भी। समझ में आ रहा है? चलिए और मुझे बताइए नेक्स्ट किसका है? अरूप, अरूप नेक्स्ट अरूप का है। हाँ हाँ जी अरूप, हाँ अरूप,
यस सर। हाँ सर, मैं अभी ट्रैवल कर रहा हूँ सर।
हाँ बेटा आपकी वॉइस नहीं आ रही, इनको अनम्यूट कर दीजिए, इनकी वॉइस भी क्लियर नहीं है, म्यूट कर दीजिए इनको, इनको म्यूट कर दीजिए। नेक्स्ट, नेक्स्ट जो उनके बाद है, हाँ इनको अनम्यूट कर दीजिए। इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री को कैसे पढ़ें? इनऑर्गेनिक शुरू होने दो, मैं आपको नेक्स्ट वीक में मैं आपको इनऑर्गेनिक बताऊंगा। बहुत आसान है इनऑर्गेनिक को करना, बहुत ईजी है, ठीक है। सर नीट में अटेम्प्ट लिमिट हट सकती है क्या? नहीं हटेगी इतने जल्दी। ऐसे जो है ना आपको, आप ये सब अफवाहों को जब तक मैं आपको, मैं आके आपको कुछ ना बोलूं ना, आप चीजों पे बिलीव मत करना। ये सिंपल सी चीज है, एक साल तक जब तक मैं आपको आके कुछ ना बोलूं ना, आप बिलीव मत करना। आप इस बात को बहुत अच्छे से समझो, ठीक है। हाँ बताइए मुकेश, किसको अभी हम
सर वो सर वो एनसीईआरटी का पूछना था, जैसे चैप्टर हो गया था एनसीईआरटी को कैसे पढ़ेगा?
एनसीईआरटी को मैं कराऊंगा, उसके बाद आप करिए, उससे पहले मत करिए। एनसीईआरटी को आप डिकोड नहीं कर सकते। आप एनसीईआरटी को सौ बार भी पढ़ लोगे तब भी आप इस बात को समझिए कि आप एनसीईआरटी को डिकोड नहीं कर सकते, वो मैं करूंगा।
जैसे सर जैसे एनसीईआरटी का आयाम का है वहां से देख लें उसके बाद।
तो मेरे करने वहां से भी देख सकते हो, बाकी मैं भी कराऊंगा। आप एनसीईआरटी आयाम से भी देख सकते हो और मैं भी कराऊंगा आपको, ठीक है। बीच में थोड़ी तबीयत मेरी ज्यादा बिगड़ गई थी, तो इस वजह से बहुत सारी चीजों को, मतलब ऐसा था कि बस मैं क्लास लेते टाइम बस मैं खड़ा होता था, बाकी पूरे टाइम मैं लेटा हुआ होता था, तो इसीलिए क्या है बहुत सारी चीजें थोड़ी सी डिस्टर्ब थी।
Okay sir.
चलिए और हाँ बेटा ठीक है, इनको म्यूट कर दीजिए।
Okay sir.
नेक्स्ट देव,
Hello sir. Hello sir.
हाँ हाँ देव,
हाँ सर, मेरा डाउट था कि एक क्वेश्चन, एक चैप्टर में ना बहुत सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करने के बाद भी टेस्ट में मार्क्स नहीं आते।
यही तो तुम्हारी गलती है, बहुत सारे क्वेश्चन करोगे तो तुम कभी सिलेक्ट ही नहीं हो सकते। ये तुम्हारी सबसे बड़ा ब्लंडर है। यदि आपने, यदि आपने बायो में क्वेश्चंस बहुत ज्यादा कर लिए तो आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता। अब आप यदि फिजिक्स केमिस्ट्री की बात कर रहे हो तो यदि आपने क्वेश्चंस का नंबर बढ़ा दिया, यदि आपने 1000 क्वेश्चंस कर दिए तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। मोर स्टडी मोर कंफ्यूजन, समझ में आ गया? आप जितने ज्यादा क्वेश्चन करते जाओगे उतने ज्यादा नए कॉन्सेप्ट मिलते जाएंगे और जिन जगह से क्वेश्चंस आते हैं ना वो छूटते जाएंगे। आप इस बात को समझना, क्लियर हो गया? इंडिया की सारे के सारे कोचिंग इंस्टीट्यूट सब के सब बहुत ज्यादा क्वेश्चंस कराते हैं। आप टीचर के जो क्लास नोट्स है ना, आप केवल उस पर फोकस करिए। मैं आपको एक सिंपल सी बात बता रहा हूं, यदि आप अपने टीचर के क्लास नोट्स, उसमें हर वैरायटी का क्वेश्चन होता है, यदि आप उन्हीं को 5 बार करके जाओगे आपका सिलेक्शन हो जाएगा। कैसे करना है अब समझो जरा। आपने क्वेश्चन देखा, सबसे पहले आप क्वेश्चन को सीधे मत उठा लो पेन कि आपने तुरंत पेन उठा लिया, आपने तुरंत पेन उठा लिया और ये गिवन, ये गिवन, ये गिवन, गलत वे है, कभी सिलेक्ट नहीं होगे। पहले क्वेश्चन को यहां सॉल्व करो, उसके बाद यहां सॉल्व करो। मतलब आपको क्या करना है, मतलब आपको क्या करना है कि आप पहले क्वेश्चन को देख के उसका एक पाथवे क्रिएट करो, एक न्यूरो पाथवे क्रिएट करो। जैसे मान लो मैं आपसे बोल रहा हूं, आपको मान लो दिल्ली से मुंबई जाना है, तो आप सोचोगे यार यहां से मैं दिल्ली से मुझे जाना है तो पहले मुझे जो है एयरपोर्ट की तरफ जाना पड़ेगा, फिर गुड़गांव की तरफ जाना पड़ेगा, फिर वहां से मुझे जो है वो जयपुर हाईवे लेना पड़ेगा, जयपुर हाईवे से मुझे ऐसा जाना पड़ेगा। You are creating a neuro pathway. समझ में आ गया? ऐसा तो नहीं होगा निकल पड़े निकल पड़े, मान लो हरियाणा की तरफ निकल गए, फिर पहुंचे, यार जाना तो मुंबई था, हरियाणा पहुंच गए, चलो अब आ गए तो एक काम करो अमृतसर घुमाते हैं। आप ऐसे पढ़ाई करते हो, इसी वजह से आपका सिलेक्शन नहीं होता, आपके टेस्ट में मार्क्स नहीं आते। पहले आप क्वेश्चन का न्यूरो पाथवे क्रिएट करो, शुरू में टाइम लगेगा, लेकिन आप देखोगे 1 से 1.5 महीने के अंदर आप क्वेश्चन की स्पीड बढ़ जाएगी सॉल्व करने की। और विश्वास मानना, मैंने जितने स्टूडेंट से बात करी है, चाहे सायन से बात कर रहा हूं चाहे सौर्य से बात कर रहा हूं, इनका पेपर 2.5 घंटे में विथ ओएमआर, विथ ओएमआर हो गया था, विथ ओएमआर इनका हो गया था। यही बात मैंने उनको क्लास में बताई थी और उन्होंने आके एक ही बात बोली थी, सर हमने आपको वर्ड टू वर्ड फॉलो किया है, 100% फॉलो किया है, जिसकी वजह से हम यहां पर पहुंच गए। ये क्या आ रहा है पेज में? तो ये चीज आपको समझ में आ गई सर मेरे 486, तो आपको समझ में आया, आपको 486 मार्क्स आ रहे हैं, क्या पार्शियल ड्रॉप लूं?
Yes sir. Yes.
अब पहले तो आप इस बात को समझो, पार्शियल ड्रॉप में यदि आपने कोई मेडिकल का कोर्स किया, सपोज करो आपने बीडीएस लिया, बीएएमएस लिया, आपने यूनानी, आपने कोई भी फार्मा लिया, इनके कॉलेज इतना रगड़ेंगे आपको कि आप 2 महीने बाद और कॉलेज जाके आपका मन अलग से हट जाएगा, आपका मन अलग हो जाएगा। मन कैसा हो जाएगा, आप कॉलेज की चीजों में उलझ जाओगे, कॉलेज के फंक्शंस में, कॉलेज की दोस्ती में, तो आप फिर इस चीज को भूल जाओगे। तो याद रखना, यदि आप एक्चुअल में सिलेक्ट होना चाहते हो तो ऐसी चीजों पे, ऐसी चीजों पे आप जो है ऐसे आप कोर्सेज में मत जाना, पहली चीज।
दूसरी चीज आप इस बात को समझना, दूसरी चीज जो आपको सबसे ज्यादा जो समझना है कि यदि आप बीएससी में एडमिशन ले रहे हो तो पहले पता करो कहीं उसके एग्जामिनेशन, आप जिस यूनिवर्सिटी में एडमिशन ले रहे हो लास्ट ईयर के उसके एडमिशन, उसके एग्जाम कहीं अप्रैल और मई में तो नहीं हुए। यदि अप्रैल और मई में हुए तो उसमें एडमिशन मत लेना, वरना आपका नीट बर्बाद हो जाएगा। पहली चीज। सर रिकॉर्डेड फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं है इससे, रिकॉर्डिंग से। थ्योरेटिकल सब्जेक्ट, जब थ्योरेटिकल सब्जेक्ट आए तब उसको करना। सर ओवर थिंकिंग बहुत होती है स्टडी में, कंसंट्रेट नहीं कर पाते हैं। ओवर थिंकिंग ये सीधा सा एक है कि आपका दिमाग जो है अभी क्लाउडेड है, उसके लिए आपको, उसके लिए आपको आप क्या करो, रात को सोने से पहले, रात को सोने से पहले आपने अपने जो पांच फॉर्मूले, जो आपने फॉर्मूले उनको रिवाइज कर लिया, अब अपने बेड पे बैठ जाओ, सीधे आराम से बैठ जाओ, आंख बंद करो और पूरी सांस नाक से लो और पूरी सांस मुंह से निकालो। और कैसे निकालो, ऐसे जैसे सीटी बजाते हैं, बजाना नहीं, ऐसे निकालना है। समझ में आया? गिन के पचास बार। सुबह उठते से ये काम करो, फ्रेश हो जाओ, उसके बाद गिन के ये काम आप पचास बार करो। आप देखोगे एक हफ्ते के अंदर, अगले हफ्ते आपसे मिलूंगा, आप खुद ही बोलोगे आपकी ओवर थिंकिंग जो है वो दस परसेंट रह गई पहले के कंपेयर में। हाँ जी, और next.
Good evening sir.
Good evening, good evening.
Sir sir मुझे पूछना था कि कई बार ऐसा होता है कि मतलब जो हमारे अदर उधर के लोग होते हैं, हमारे पेरेंट्स और हम, हमारे टीचर्स, पर्सनली मेरे जो पेरेंट्स और मेरे टीचर्स है वो मुझे कुछ मतलब इतना ज्यादा पैम्पर करते हैं और जो एक्सपेक्टेशन है उनकी मुझसे, या फिर वो जब मुझे बोलते हैं कि मतलब you can do this और यू कैन डू दैट, और जब हम उसको पूरा नहीं कर पाते हैं तो अंदर से एक गिल्ट हो जाता है और एक सेल्फ डाउट होने लगता है कि हम ऐसा कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं।
देखो, अब जब आपके पेरेंट्स बोले ना या आपके टीचर्स बोले तो उनसे एक ही बात बोलना, मुझे अगले टेस्ट का पता है, उसके बाद का नहीं पता। और उनको बोल दो। वो यदि आपसे बोले तुम ये निकाल सकते हो, सब डालते हैं एम्स दिल्ली जाना है। अरे क्यों एम्स दिल्ली जाना है, क्या बाकी कॉलेज नहीं है क्या? क्या बाकी कॉलेज से डॉक्टर नहीं निकलते क्या? पहले इस बात को समझो, MBBS is just a degree. आप इस बात को समझिए, थ्योरेटिकल डिग्री है, आप कहीं से भी कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। आप एम्स दिल्ली से कर लो, चाहे आप दुनिया के किसी कॉलेज से कर लो, कोई फर्क नहीं पड़ता। सब जगह same curriculum, same books, same course, सब कुछ सब जगह सेम फॉलो होता है और किसी कॉलेज में पढ़ाई नहीं होती, सब जगह खुद पढ़ना पड़ता है। समझ में आ गया? तो अब आप क्या करोगे, अपने पेरेंट्स या टीचर आपको जैसे ही बोलेंगे, आप उनसे एक ही बात बोलोगे, मेरा अगले टेस्ट का टारगेट है, मेरे अभी पांच सौ नंबर आए थे, पांच सौ बीस नंबर bio guru में मेरे मान लो तीन सौ नंबर आए थे, अगला टारगेट है मेरा तीन सौ बीस का, इसके अलावा आप मुझसे कोई बात मत करो। सीधे बोल दो उनको,
Yes sir.
ठीक है, सीधे बोल दो उनको, इसके अलावा कोई बात मत करो, ठीक है।
Yes sir.
अगला कौन है?
Good evening sir.
Good evening.
Sir जब पढ़ाई करने बैठते हैं तो ऐसा लगता है कि दिमाग कहीं ना कहीं वॉन्डर ही कर रहा है। मतलब ऐसा लगता है कि मैं कोई चीज़ पढ़ रही हूँ, मेरे दिमाग में कुछ और नहीं चल रहा है, बट जो मैं पढ़ रही हूँ वो दिमाग में नहीं जा रहा है। मैं उस चीज़ को फाइव टाइम्स रीड कर रही हूँ पर बस रीड कर रही हूँ। सर टेस्ट में भी ऐसा होता है और इस वजह से मेरे दो तीन क्वेश्चंस ऐसे गलत हो जाते हैं जो मुझे टेस्ट के बाद देखने पे बहुत रिग्रेट होता है कि मैंने गलत कैसे किए।
गाने सुनते हुए पढ़ाई तो नहीं करते ना, या बहुत ज्यादा गाने तो नहीं गाते ना?
नहीं सर, नहीं। सर गाती हूँ पर सुनते हुए पढ़ाई नहीं करती।
बस बहुत ज्यादा गाने गाते हो, ये भी एक मेजर रीजन होता है। बहुत ज्यादा गाने मत गाया करो, क्योंकि जो गाने होते हैं ना, और खासकर अरिजीत सिंह के गाने हो गए, ये सब इतने ज्यादा इमोशन से कनेक्ट करते हैं। अब पता चले, अब तुम अरिजीत सिंह का मान लो गाना गा रहे हो, सुन रहा है ना तू रो रहा हूं मैं, ठीक है, या पता चले मान लो वो वाला गाना सुन रहे हो, ठीक है, अपने कर्म की कर अदाएं, पता नहीं कौन कौन सा, अब तुम वो गाने सुन रहे हो और पता चले तुम हाइपोथेटिकल सिचुएशन में पहुंच गए हो। और याद रखना, हमारी जो इमोशंस होते हैं ना, इसको बोलते हैं एनर्जी इन मोशन। आप यदि अच्छा सोचोगे तो आपकी बॉडी वैसा बिहेव करने लगेगी। तो आप पहले इन सारी चीजों से हटो और अपना मेडिटेशन का जो टाइम है वो कम से कम पंद्रह मिनट कर दो एक हफ्ते के लिए। कितना टाइम करोगे? पंद्रह मिनट कर दो आप एक हफ्ते के लिए। समझ में आ रहा है? शुरू में अभी ये जो हम बात करते जाएंगे, बात करते जाएंगे, आप देखना एक बच्चे की प्रॉब्लम है वो ऑलमोस्ट सभी की प्रॉब्लम्स होती है। शुरू में एक हफ्ते में एक आध घंटा मान लो हमको लगेगा, मान लो हम वो रखा करेंगे, लेकिन इससे ये हो जाएगा कि एक से दो महीने के अंदर आप स्ट्रीम लाइन में आ जाओगे। आप एक से दो हफ्ते, एक से दो महीने के अंदर आप बिल्कुल स्ट्रीम लाइन में आ जाओगे और फोड़ फाड़ मचा दोगे फिर। समझ में आ रहा है?
Sir one more thing.
हाँ,
Sir loneliness होती है बहुत ज़्यादा, उस वजह से कभी कभी ध्यान डिस्ट्रैक्ट करने के लिए पढ़ाई के बीच में ब्रेक्स लेते हुए गाने सुन लेते हैं।
आप एक हफ्ते में एक आध मूवी देख लिया करो और मूवी हॉल में देखा करो। एक हफ्ते में आपको एक मूवी जरूर देखना है, जरूर देखना है, जरूर देखना है। और आप जो है ना, आपके यदि दोस्त हैं, देखो सब कुछ छोड़ के पढ़ाई करोगे तो वो पढ़ाई भी नहीं मिलेगी, क्योंकि आप साल भर क्या कर रहे हो ना, आपने अपने आप को इतना ज्यादा प्रेशराइज कर दिया, आपने उस एग्जाम को इतना ज्यादा बड़ा बना दिया कि यार मैं सब कुछ छोड़ के बैठा हुआ हूं तेरे लिए और तू ही नहीं मिल रहा मुझे। समझ में आ रहा है? तो क्या होगा, आपको डिप्रेशन आएगा। आप कम से कम आप हफ्ते में दो तीन दिन आधा घंटे आप निकालिए अपने दोस्तों से रबिश बात करने के लिए, जिसमें आप पढ़ाई की बात नहीं करोगे। जैसी गार्बेज बात कर सकते हो आप वैसी बात करो। ये क्या हो जाएगा, आपके दिमाग को क्लियर करेगा। समझ में आ गया? आप जैसी बातें आप अपने दोस्तों से करते हो, आप बकवास बातें करो, आप बकवास बातें करो, आप दोस्तों की बातें करो, आप स्कूल की बातें करो, आप किसी और की बातें करो, आप कैसी भी बातें करो अदर देन स्टडी।
पहली चीज, कम से कम आप हफ्ते में, हफ्ते में आप दो तीन बार ऐसे आधा घंटे का आप टाइम निकालो जिसमें आप लोग मिल जाओ, या फोन पे बात कर लो, या फिर मान लो फोन पे ग्रुप उस पे कनेक्ट हो गए और कनेक्ट होने के बाद में आप बातें कर रहे हो, आप कोई भी बात करो, समझ में आगे से मान लो लड़के जनरली बैठे होते हैं तो पर्टिकुलर किसी की बात कर रहे हैं, लड़कियां मान लो बैठी हुई तो पता चले किसी पर्टिकुलर की बात कर रही है, यार देख उसको जो है इतना एटीट्यूड था, देख अपन ने उसको ऐसे परेशान किया था। आप कोई भी फालतू की बात करो, लेकिन आप बात करो। आप दिमाग से पहले इन चीजों को जब आप बात करोगे तो आपका जो दिमाग का टेंशन है ना, जो कंटिन्यूअसली आपने दिमाग को ऐसे खींच के रखा हुआ है, वो रिलैक्स होगा। और कोशिश करो कि एक हफ्ते में एक मूवी, मूवी हॉल में जाके बैठ जाओ आराम से, पेरेंट्स के साथ चले जाओ, नहीं तो अपने दोस्तों के साथ चले जाओ, आराम से जाके मूवी बैठ जाओ। जो मूवी देखनी है वो मूवी देख लो, कोई भी घटिया से घटिया मूवी देख लो, समझ में आ गया? जो मूवी नहीं लगी हुई है जाके देख लो। आपको देखो, आप लोग मूवी जाते हो कुछ सीखने के लिए और क्लास में आते हो एंटरटेनमेंट के लिए, यही गड़बड़ है। आप मूवी हॉल में जाके आराम से बैठो, बस मुझे यहां पर एंटरटेन करना है और तीन घंटे मुझे पढ़ाई के बारे में सोचना भी नहीं है, बस काम खत्म। ये काम आप करना शुरू करो। ड्रॉपर को बहुत ज्यादा जरूरी होता है अपने आप को रिलैक्स रखना।
Thank you sir.
Next,
हाँ हेलो सर। सर मेरा क्वेश्चन है कि मैं पढ़ता हूँ ठीक आठ दस दिन ठीक पढ़ता हूँ उसके बाद अचानक पता नहीं क्या हो जाता है मैं पढ़ नहीं पाता हूँ डिस्ट्रैक्ट हो जाता हूँ।
मैंने बोला ना तुम लोग अपने दिमाग को खींच लेते हो। देखो जैसे मान लो ये ग्लास है, तुम लोग क्या करते हो, इस ग्लास को अभी मैं ऐसे रखा हुआ हूं, बताओ क्या पांच सेकंड में मुझे दर्द होगा क्या नहीं होगा? लेकिन यदि इसी ग्लास को यदि मैं एक घंटे रखा रहा हूं दर्द होगा। तुम लोग अपने दिमाग को इतना ज्यादा खींच के रखते हो ना, पढ़ रहे हो तब भी पढ़ने का सोच रहे हो, नहीं पढ़ रहे हो तब भी पढ़ने का सोच रहे हो, सपना देख रहे हो तब भी पढ़ने का सोच रहे हो, ठीक है? तो तुम अपने दिमाग को खींच के रखते हो, इसको रिलीज करो, इसको रिलीज करो। मैंने बोला ना कि हफ्ते में, हफ्ते में कम से कम तीन दिन ऐसे बनाओ कि आधा आधा घंटे दोस्तों से बकवास कर लिया करो, एक आध मूवी देख लिया करो, समझ में आ रहा है? आप ऐसा काम करो, विश्वास मानो, विश्वास मानो, आप ये चीजें करते हुए चलो, साल भर करते हुए चलो, आपकी परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा बढ़ेगी।
सर एक और क्वेश्चन है।
फिजिक्स और केमिस्ट्री में न्यूमेरिकल में टाइम लगता है, मैंने आपको बता दिया, क्योंकि आप सब कुछ पहले पेपर पर करते हो, सोचते बाद में हो। पहले आप मेंटली सॉल्व करो, उसके बाद आप उसको कॉपी पे सॉल्व करो। सर सिली मिस्टेक कैसे सॉल्व करें, ये धीरे धीरे अवॉइड होंगी, समझ में आ गया? ये जब बार बार रिवीजन करोगे, एक मिनट बेटा, 297 आए हैं, कभी कभी बहुत डर लगता है, कोई दिक्कत की बात नहीं है।
हेलो सर।
380 नंबर वाला बच्चा जो है, 300 नंबर वाला बच्चा है, 280 नंबर वाले कई सारे बच्चे हैं जो 650 उस पर पहुंचे हैं, कई के वीडियो पड़े हुए हैं, मैंने इसीलिए नहीं डाले हैं क्योंकि अजीब सा माहौल बना दिया गया था। हाँ अब बताओ बेटा, आपकी वॉइस जो है ना वो ब्रेक हो रही है, आप मैसेज कर दो, ज्यादा बेटर है, इनको म्यूट कर दीजिए। काउंसलिंग का फॉर्म भर दूं या नहीं, बिलोंग टू यूपी, हाँ भर दो, बिल्कुल भरो। सर नीट के लिए रिवाइज करूं या क्लास कंटिन्यू करूं? आप अपनी क्लास कंटिन्यू करिए और दो तीन दिन में एक फुल लेंथ पेपर सॉल्व कर लिया करो जो हमारे Telegram चैनल पर पड़े हुए हैं, ठीक है?
हेलो सर सर यही क्वेश्चन था मेरा, आपने अभी बता दिया।
ठीक है, ठीक है। Next.
Hello sir, good evening sir.
Good evening बेटा।
सर घर की तरफ से थोड़ा प्रेशर आता है सर, मतलब कि कॉलेज ज्वाइन कर लो, साथ साथ पार्शियल ड्रॉप लो, तो उसको क्या करें सर?
आपके अभी मार्क्स यदि 500 प्लस आ रहे हैं तो आपको पार्शियल ड्रॉप नहीं लेना चाहिए। 400, 450 के अबव यदि मार्क्स हैं तो आप पार्शियल ड्रॉप मत लो, क्योंकि वो वेस्ट है। यदि उससे कम मार्क्स आ रहे हैं और यदि मान लो पेरेंट्स फोकस फोर्स कर रहे हैं तो आप ले सकते हो, क्योंकि इसके ऊपर मार्क्स, इसके ऊपर यदि आपके मार्क्स हैं तो आप वहां पर यदि जाओगे तो आपको पैनिक सिचुएशन ही क्रिएट करेगा। समझ में आ गया? कम मार्क्स हैं, आप यहां पर भी जुड़े हुए वहां पर भी जुड़े हुए, तो आपको थोड़ा रिलैक्स होकर पढ़ाई करोगे, आपके मार्क्स बढ़ेंगे। लेकिन ज्यादा मार्क्स आ रहे हैं तो आप ज्यादा पैनिक होगे। ठीक है, नेक्स्ट। अपना नाम तो रखा करो यार, इतना अच्छा नाम रखा है मम्मी पापा ने।
हेलो सर। हाँ sir, good evening.
Good evening.
Sir मुझे ये हमेशा से प्रॉब्लम रहती है, पास्ट लास्ट ईयर से मैं तैयारी कर रही हूँ neet 2024, फिर 2024 के लिए मैंने किया था तैयारी। हेलो।
हाँ हाँ बताओ बेटा।
सर मेरा हमेशा से पेपर जब मैं देती हूँ तो मेरा एक सेक्शन पूरा छूट जाता है। मैं बहुत कोशिश करती हूँ फिर कि ना छूटे, मैं बहुत स्पीड पे शुरू शुरू में करती हूँ, फिर जाके पता नहीं कैसे मेरा लास्ट में स्पीड कम हो जाता है पूरा एक।
मैं आपको पेपर मैं आपको पेपर सॉल्व करना सिखाऊंगा, समझ में आ गया? इस साल मैं आपको पेपर सॉल्व करना सिखाऊंगा। और जो आपने हेडफोन यूज किए हुए हैं ना, हेडफोन को कम से कम यूज किया करो।
यस।
देखो हमारे ईयर का मेन फंक्शन होता है बैलेंस। ईयर में एक ऑपरेटस होता है वेस्टिबुलर ऑपरेटस, इसका मेन काम होता है बैलेंस। और आप यदि ज्यादा देर तक इसको यूज करोगे ना तो ये इम्बैलेंस करता है हमारे ब्रेन को। समझ में आ रहा है? तो आप अपने रूम को बंद करके और आप जो है ना हेडफोन बिना यूज किए सभी लोग पढ़ा करो, हेडफोन यूज मत किया करो। समझ में आ गया? जब तक कि बहुत ज्यादा आपको, आप ट्रेवल कर रहे हो, आपको क्लास अटेंड करनी है, तभी आप हेडफोन यूज करो। ना ही आप गाने सुनने के लिए हेडफोन यूज करो, ना ही आप क्लास के लिए हेडफोन यूज करो। Otherwise you will disturb, you will disturb your vestibular apparatus और आपको वर्टिगो डेवलप होना शुरू हो जाएगा, आपका बॉडी पोस्चर इंबैलेंस होना, आप गिरना शुरू हो जाओगे कुछ दिन में। समझ में आ गया? और इतना बड़ा हेडफोन तो कभी भी यूज मत करो, ठीक है?
लेकिन मैं लाइब्रेरी में हूँ तो वहाँ पे लगाना पड़ता है सर।
हाँ, जहां पर हो वहां पर, लेकिन कोशिश करो, कोशिश करो कि कैसे इसको अवॉइड कर सकते हो, ठीक है?
तो
Next.
Good evening sir.
Good evening.
Sir मेरा क्वेश्चन ये है कि जैसे मैं सोचती हूँ कि मैं रात को जितना पढ़ा है आज मैं पूरा रिवाइज कर कर सोऊं, पर हो नहीं पाता, तो फिर मुझे सुबह मतलब कि ऐसा होता है कि क्यों नहीं कर पाई तो।
इसके लिए आपको सुबह उठ के डेली टारगेट बनाने पड़ेंगे। आप सुबह उठिए और सुबह उठ के आप तुरंत जो है ना, आपकी फॉर्मूले नोटबुक के अलावा आपकी एक नोटबुक होना चाहिए। आप सुबह उठ के अपना डेली टारगेट बनाओ, मुझे आज ये अचीव करना है। कभी अचीव नहीं होगा, याद रखना वो डेली टारगेट। आप उस टारगेट को अचीव नहीं हुआ तो आप उसको थोड़ा कम कर दो और फिर टारगेट बनाओ। कुछ दिन में आप देखोगे कि आपका डेली टारगेट जो है वो अचीव होने लगेगा। सर फोन एडिक्शन हो गया है, बेटा देखो कोई भी एडिक्शन ऐसा नहीं होता जो इंसान चाह ले तो उससे ओवरकम ना कर पाए। समझ में आ गया? तो अपने आप से रोज उठ के, उठते से ही अपने आप से दस बार शीशे के सामने खड़े होके बोलो that you are very strong. केवल यही बोलो, you are very strong, you are very strong, you are very strong. दस बार ये बोलो, आप दस बार ये बोलो, दस दिन के बाद आप मुझे बताना आपका ये एडिक्शन छूट जाएगा। ठीक है, next।
Good evening sir.
Good evening.
Sir problem बस ये आती है कि सर सुबह उठा नहीं जाता, वो हो जाता है कि दस मिनट अभी पाँच मिनट, तो काफी लेट तक अ, सोने की जो आदत है सर वो कैसे कम हो सकती है?
रात को सोने से पहले, रात को सोने से पहले खुद से बोल के सोया करो। एक काम करके देखना, आज एक मैं अपना सीक्रेट बता रहा हूं, ठीक है, मैं अपना सीक्रेट बता रहा हूं। कई बार ऐसा होता है कि जैसे कल रात का मैं आपको बता रहा हूं, कल रात एक मिनट भी लाइट नहीं रही, ठीक है, तो मैं बिल्कुल नहीं सो पाया। अब सुबह सुबह मेरी नींद लगी, आई थिंक मेरी सुबह नींद लगी होगी छह बजे। अब छह बजे मेरी नींद लगी, तो जब नींद लगने वाली थी तो एक काम करना, तीन बार अपने बिस्तर पे ऐसे हाथ पटकना, तीन बार पटकना, मैं सीक्रेट बता रहा हूं, तीन बार ऐसे बिस्तर पे हाथ पटकना, और हाथ पटकने के बाद में केवल ये बोल देना, बिल्कुल सिंपल सी चीज है ये। हाथ पटकने का मतलब क्या है, तुम अपने आप से बात कर रहे हो, तुमने खुद को एक्टिवेट कर लिया है, और बोलना मुझे आठ बजे उठा देना, केवल इतना बोलना, मुझे आठ बजे उठा देना।
यस।
मैं बोल रहा हूं आठ पांच भी नहीं होगा, तुम्हारी नींद खुल जाएगी। करके देखना, तुम करके देखना, ठीक है, और नींद खुल, हाँ हाँ,
यस। और सर एक चीज और, सर वो एक्चुअली में एंजाइटी रिलेटेड टैकीकार्डिया है सर, मतलब कार्डियोलॉजिस्ट पे भी जाने की जरूरत पड़ गई थी एक बार।
मेडिसिन मत लेना, उन्होंने हंड्रेड परसेंट आपको प्रोपेनोलॉल दी होगी, आप मत लेना, ठीक है, तो मत लेना उसको।
यस सर, वही चल रही है।
एक काम करना कि पहली चीज तो आप क्या करो कि जो मैंने आपको बताया कि पहला आप पानी पीना शुरू करो, जो दो ग्लास मैंने आपको बताया तांबे के लोटे पे। दूसरा काम आप क्या करो कि जब भी आपको टैकीकार्डिया आ रहा है, आप राइट नॉस्ट्रिल को क्लोज करके लेफ्ट से सांस लेना शुरू करो। समझ में आ गया?
ब्रीदिंग इश्यूज भी होने लगते हैं, मतलब ऐसा लगता है जैसे सांस नहीं ली जा रही है।
आप ये करना शुरू करो, ठीक है, ये करना आप शुरू करो, आपको रिलीफ मिलेगा।
Okay sir.
Next, Shubham Pal.
Thank you.
Shubham Pal.
हेलो सर नमस्ते।
नमस्ते बेटा।
सर मुझे ये पूछना था कि जैसे आ, हम सुबह उठते हैं तो बायोलॉजी पढ़ते हैं तो सर हम मतलब जैसे फिजिक्स फिजिक्स का जो रिवीजन टाइम है फिर हाँ सर फिजिक्स केमिस्ट्री
उठते से ही फिजिक्स किया करो, उठते से ही फिजिक्स किया करो।
सर जैसे मेरा वीक मेरा वीक सब्जेक्ट जैसे केमिस्ट्री है तो सुबह सबसे पहले उठ के मैं केमिस्ट्री को प्रेफरेंस प्रेफरेंस दूँ या फिर किसी और सब्जेक्ट?
नहीं नहीं, हर समय हमारे दिमाग की फ्रीक्वेंसी अलग अलग होती है, समझ में आ रहा है? उठ सो के उठ के बाद का जो टाइम होता है वो बेस्ट टाइम होता है फिजिक्स के लिए। सोने से पहले का जो टाइम होता है वो बेस्ट होता है केमिस्ट्री के लिए। और जो बीच का टाइम होता है, आप इवन क्लास के बाद भी किया करो। जैसे आपने मान लो आपकी क्लास हो गई, तो क्लास हो गई आपकी, अब आप क्या किया करो, सो जाया करो। आपकी साढ़े तीन बजे क्लास खत्म हुई, जल्दी से आप खाना तो मेरे ख्याल से डेढ़ बजे खा लेते हो, आप तीन बजे से लेके आप, आप साढ़े तीन बजे से लेके साढ़े चार बजे तक आप सो जाया करो। साढ़े चार बजे उठ गए, उठने के बाद में वहीं पर बैठे बैठे तुरंत आपके बेड के बगल में आपकी चेयर होना चाहिए, उसके बगल में आप चेयर पर बैठ जाओ और फिजिक्स कम से कम ढाई घंटा पढ़ो, कम से कम ढाई घंटा फिजिक्स को दो, समझ में आ गया? उसके बाद सोने से पहले आप कम से कम डेढ़ से दो घंटे केमिस्ट्री को दो और बीच में जो एक डेढ़ घंटे बच गया उसमें बायोलॉजी करो, बस मोर देन इनफ है। आप यदि छह से सात घंटे सेल्फ स्टडी कर रहे हो क्लास के अलावा, आपका सिलेक्शन कोई रोक नहीं सकता, लेकिन उस तरीके से जैसे मैं बता रहा हूं। सर मेरा डेली, एक मिनट रुकना सर, मेरा डेली रिवीजन अच्छा जा रहा है बट वीकली रिवीजन करेक्ट नहीं हो पा रहा, मैं करा दूंगा। अभी एक्चुअली क्या है, मैं आपको वीकली रिवीजन कराना सिखा भी दूंगा, हमने शुरू भी किया था लेकिन थोड़ा सा दिक्कत हुई तो इस वजह से वो मैं आपको सिखा दूंगा, ये मैं आपको सिखाऊंगा कैसे करना है। Sir last year in Kota getting four is four zero eight mark, feeling very depress. Kota को छोड़ो बेटा, कोटा में क्या होता है ना, कोटा के जितने भी इंस्टीट्यूट्स हैं और जितने भी टीचर्स हैं, 500 एमजी की जरूरत है, वो आपको 5000 एमजी देते हैं। समझ में आ गया? मैंने आपसे बोला कि मुझे पर्ल चाहिए तो वो आपको ले जाके क्या कर देते हैं, ओशियन के पास में ले जाके खड़ा कर देते हैं, लो ढूंढ लो, मैंने सब दे दिया। तो ऐसे ये थोड़ा सा गड़बड़ है, इसीलिए मत सोचो, आप उस चीज को मत करो, ठीक है। सब नहीं करते लेकिन 90% ऐसा ही करते हैं, ठीक है, ये बिल्कुल फैक्ट की बात है। तो अब जो आपको कराया जा रहा है बस वो करो, बाकी आप कोटा के नोट्स पैकेज सब फेंक देना, सब फाड़ के फेंक दो। नेक्स्ट आसिफ।
Hello Rishabh sir.
हाँ, कौन अभी अनम्यूट हुआ?
Hello Rishabh sir, सबसे पहले तो गुड इवनिंग.
गुड इवनिंग बेटा।
Sir you are my biggest biggest inspiration और आपसे मुझे बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी मिलती है, लेकिन सर एक्सपेक्टेशन से बहुत डर लगता है। और सर पेरेंट्स कुछ बोलते नहीं है, बस वो चीज देख के लगता है जैसे अगर नहीं कंप्लीट करा तो।
एक बात आप लोग देखो, it is just an exam. पहले आप अपने दिमाग में ये डालो, यदि आपने इसको इतना ज्यादा बड़ा मान लिया ना तो आपका सिलेक्शन नहीं होगा। यदि आपने पेरेंट्स क्या सोच रहे हैं, आप यदि सब लोग क्या सोच रहे हैं ये भी आप सोचोगे तो उनका काम कौन करेगा? आपका काम है केवल पढ़ना और मस्ती करना। मस्ती करके पढ़ाई करो बस, किसी की एक्सपेक्टेशन से आपको कुछ लेना देना नहीं है। समझ में आ रहा है? आपको बस पढ़ाई करना और मस्ती करना और अपने दिमाग में डालो it is just an exam, ये केवल एक एग्जाम है बस, और कुछ भी नहीं। ठीक है, इसके अलावा आपको कुछ भी नहीं सोचना।
यस सर, मैं बहुत टाइम से सोच रही थी कि कब अनम्यूट होंगी, कब अनम्यूट होंगी, क्योंकि मुझे आपसे बात करना था।
निकल गया
और बस।
तो आप इस बात को समझिए, आप इस बात, अभी साल भर में बहुत मौके मिलेंगे, बहुत मौके मिलेंगे, समझ में आ रहा है? तो आप इस बात को समझिए कि आप अपने दिमाग में डालो कि यदि एग्जाम निकल गया तो अच्छी बात है, नहीं निकला तो कुछ और अच्छा होगा। समझ में आ रहा है? कुछ और ज्यादा अच्छा होगा। ठीक है, thank you. Next,
Good evening sir.
good evening. Asif, Y N one one M B में थे क्या?
Yes sir.
आ, ठीक है, और कैसे हो भाई?
सर ठीक है।
चलो हाँ बताओ क्या दिक्कत आ रही है?
सर स्टडी करते हैं ना, बैठते हैं तो सर बैक पेन बहुत ज़्यादा होने लगता है, बॉडी पेन।
हाँ, बैक पेन के लिए आ, आप लोग मेरे इंस्टाग्राम पर जाना।
तो उसको कैसे?
इंस्टाग्राम पर मैंने लास्ट ईयर एक वीडियो अपलोड किया था सर्प क्रिया का। आप वो वीडियो को,
सर इंस्टाग्राम नहीं है सर, आईडी नहीं बनाया है अभी तक।
हम्म, तो फिर एक काम करूंगा कि मैं अपना खुद का वीडियो बना के और किस दिन क्लास में दिखा दूंगा।
यस सर।
ठीक है,
ओके सर.
मैं आपको दिखा दूंगा कैसे करना है, मैं आपको दिखा दूंगा। बैक पेन हमेशा के लिए खत्म हो जाएगा, कैसा भी बैक पेन है खत्म हो जाएगा। ठीक है,
और सर एक और चीज़ सर, अ, बहुत ज़्यादा फ्रस्ट्रेशन होने लगता है कि सर क्या होगा आगे नहीं होगा।
ये सब सोचना बंद करो। जब भी फ्रस्ट्रेशन होना लिखना शुरू कर दो, लिखना शुरू कर दो बस। जब भी फ्रस्ट्रेशन आए लिखना शुरू कर दो।
Thank you.
जो नोट्स हैं, सर रात में नींद नहीं आती क्या करूं? रात में नींद नहीं आती, डीप ब्रीदिंग करो, पूरी सांस धीरे से लो और पूरी सांस निकालो, लेकिन बहुत ही स्लो स्पीड में, हंड्रेड टाइम्स करो लेट के, नींद आने लगेगी। Sir other than the MBS, MBBS क्या कर सकते हैं? यदि आप एमबीबीएस का ही टारगेट बनाओ, यदि आपने ड्रॉप लिया है और कुछ टारगेट मत बनाओ, ठीक है। सर टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पा रहा है, टाइम मैनेजमेंट धीरे धीरे आएगा, धीरे धीरे आएगा। जो चीजें मैंने अभी आपको बताई हैं आप ये करना शुरू करो, आपका दिमाग सही होगा, आपकी बॉडी फिजिकल फिटनेस सही होगी, आपका टाइम, टाइम मैनेजमेंट हो जाएगा। ठीक है, नेक्स्ट।
Sir, am I audible?
हाँ हाँ, यू आर ऑडिबल।
प्रणाम सर।
हाँ हाँ बताओ।
सर अ, मेरा प्रॉब्लम है कि कोई भी टेस्ट हो, कितना भी छोटा हो कितना भी बड़ा हो, मतलब मैं, आपने एक बार बताया था कि एक ब्रीदिंग टेक्निक जो इनहेल एक्सहेल होता है उसके उसको मतलब नर्व्स को काम काम करने के लिए पहले मैं एग्जाम के स्टार्टिंग में करती हूँ वो, पर एक भी क्वेश्चन में अगर अटक जाऊँ ना, मतलब एग्जाम देते देते, तो मेरे नर्व्स ने एक्ट अप करना शुरू कर देते थे।
सबके साथ होता है ये, एड्रेनालिन रश बोलते हैं इसको।
उसके
आई थिंक जितने लोग हैं बाकी सभी के साथ भी होता है ना, सबके साथ ऐसा होता है, ऐसा कोई नहीं है। मैं आपको बता रहा हूं, मैं क्लास में पढ़ाते पढ़ाते, अब मान लो कई बार ऐसा होता है मेरा दिमाग कहीं और चला गया, ठीक है, ऐसा हो जाता है, सबके साथ ऐसा हो जाता है। और मान लो मैंने कुछ बोल दिया तो मैं भी एंजाइटी में आ जाता हूँ। लेकिन उसका सीधा सा तरीका है कि उस समय आप क्या करिए, थोड़ा सा या तो पानी पी लो, थोड़ा सा पानी पी लो, और आप जो है वो ब्रीदिंग फटाफट दस बार कर लो। आप दस बार कर लो। मैं आपको और भी एक्सरसाइज नेक्स्ट जो मीटिंग होगी मैं उसमें आपको बताऊंगा, एक पावरफुल मैं आपको एक क्रिया बताऊंगा, समझ में आ गया, एक स्पेशल टेक्निक बताऊंगा जो आपको इस चीज से रिलीज कर देगी, ठीक है।
Thank you sir.
I think सबके जो है कवर हो गए हैं, जितने लोगों ने हैंड रेस किया था सभी का कवर हो गया है ना, ठीक है। तो चलो ठीक है, आज की मीटिंग यहीं तक है, नेक्स्ट उसमें मिलेंगे। मैंने आपको चार टारगेट दिए थे, चार टारगेट दिए थे, उन चार टारगेट्स को कंप्लीट करिए। तो मिलते हैं नेक्स्ट उसमें। Wish you good luck.